इस स्कूल की विल्डिंग बोसीदादी कई बरसों से 2013 के अंदर मैंने कलेक्टर का लेटर देखा तक कलेक्टर में खास लेटर लेखा था जी एचेंची में डिलाबिटिंग कंडिशन के लिए कहा गया था उसमें ये कहा गया कलेक्टर साथ की तरफ से बिल्डिंग गिर सकती है लेहादा उस बिल्डिंग को हमको शिफ्ट करना बेंत्याज जरूरी है मगर किसी वज़े से बच्चों के एजुकेशन का जहन में रखते हुए वहाँ पे टेमपरवरी शेड डालके बिल्डिंग को यूज ने करके वहाँ पढ़ा रहे थे मगर बार बार ये कहा जा रहा था अब 2013 से ये बिल्डिंग गिरने वाली है इछले साल मैंने अपना इंस्पेक्शन करके डियो साथ के साथ में ये का रिक्वेस्ट किया था कि एट लिस्ट ये एकडेमिक येर तक हम लोग चला लेते हैं उसके बाद आप बहला शिफ्ट कर लो तो जैसे ही वो इसकुल शिफ्ट करने की बात आई को तो कुछ सियासी लोग जो अपने आपको सियासी जमात के नुमाइंदा कहते हैं वैसे लोग हैं अपने परसनल इंटरस्ट के खाकर आठी स्कूल के अंदर भी मदाखिलत करते हुए इसकूल की बिल्डिंग जो अच्छे से शिफ्ट हो रही थी जैसा हुमाइन नगर्ट टू प्रैमरी स्कूल जो सुबा चलता था उर्दू मीडियम उसको बाजू जेबाबाग के अंदर गौर्नमेंट प्रैमरी स्कूल कामाटी पुरे में शिफ्ट किया गया वो अर्दू काम पेंडिंग है वो भी करा दिने हैं अभी स्कूल चलता यह वी के अंदर जैसा भी है वो चीज़ करेंगे तो मैं आपके चैनल के जरिये से यह कहना चाहता हूं कि मंजिस इत्धाद में नखीब मिल्लत गरिशकर सबस्दीन अवेसी साब की सदारत में और अधीब मिल्लत में कोशिश करेंगी और जरुरत पढ़ने पर हम हमारी जाती सर्माए़ से बच्चों के एड़ुकेशन पर खास दिल्चस्पी लेंगे जो गौर्नमेंट स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं उन पे हमारी खास तबज़ रहेंगी मैं आज जितने भी लोग यहां पर शरीक होई है और क्रेस मेडीया इलक्रानिक मेडिया उनका शिक्रियादा करता हूं जिटी विऊ का शिक्रियादा करता हूं यहां के प्रेंसकल साहब अससरात दुग्रेदा इन में हैं इसमें गुप आगा नाले साइब और मेन भान जो कि जो कि आंगी कि अचें कि थो बॉप है नहीं बाता है इसमें जो अमाला पर दिर नहीं है जब जाता है तो जो रूम्स बने नांगल जब तो उसमें जापकर हमारी शीप करिये बश्कत हो रहे हैं इसी को यपी इसमें हाई उमें तर्थे देख्टे देख्टरों पार जाएंगे लगा जाएंगे